चरण शरण में आई के।
हेलो दोस्तों,
स्वागत है आप सभी का।
उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, हमारे ब्लॉग का आनंद ले रहे होंगे। दोस्तों देखिए आज कितना शानदार व्यू है, हम पितृ पर्वत आए हैं। तो चलिए आपको पितृ पर्वत का घुमाते हैं और श्री भगवान हनुमान जी के आपको दर्शन कराते हैं।
दोस्तों सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी बोलिए जय श्री राम। तो चलते हैं पितृ पर्वत की ओर। जब हम मेन गेट से पितृ पर्वत की ओर जाते हैं तो दो रास्ते मिलते हैं, एक हमें सीढ़ी के द्वारा आ सकते हैं और ये चढ़ाई होती है। यहाँ पर जब भीड़ कम होती है तो बाइक से ऊपर जाने देते हैं, वरना हमको चढ़ाई करके जाना पड़ता है। तो एक बहुत अच्छा दृश्य होता है। देखिए सामने से आपको हनुमान जी के दर्शन भी प्राप्त हो रहे हैं। ये 108 टन इस मूर्ति को बताया जाता है कि इसका वेट 108 टन है। तो ये बहुत बड़ी मूर्ति है और ऐसा लगता है हनुमान जी बैठे हुए हैं। और व्यू तो आपको हम क्या बताएं, इतना सुंदर लगता है, बहुत सुंदर लगता है। शाम का टाइम है देखिए, और यहाँ से हम देखिए अब घूम रहे हैं। बहुत अच्छा पितृ पर्वत है, तो पर्वत है, ये पर्वत का नाम पितृ पर्वत है। तो यहाँ पर बढ़िया अच्छा दृश्य रहता है। यहाँ पर चप्पल, जूता चप्पल रखने की जगह है, वहाँ पे हम रख देते हैं। और अब हम चलते हैं मंदिर की ओर। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, मन को इतना आनंद मिलता है यहाँ का आकर। ये देखिए सामने जब हम अंदर की तरफ जाते हैं तो हनुमान जी की मूर्ति स्थापित है यहाँ पर। तो चलिए आपको हनुमान जी के दर्शन कराते हैं। ये देखिए आप, तो 15 अगस्त का टाइम है तो हनुमान जी भी स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं और उसी भेष में हैं। देखिए मूर्ति इतनी सुंदर है, मन को अति प्रसन्न करने वाली और मन भावन छवि है हमारे हनुमान जी की। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं, तिरंगा के तीनों रंगों में उनका श्रृंगार किया गया है। और यहाँ पर नीचे हनुमान जी की छोटी मूर्ति है और चरण पादुकाएं हैं। सामने उस साइड गुरु जी की मूर्ति है और इस साइड महाकाल बाबा है। तो इस तरीके से मंदिर नीचे से भी बहुत खूबसूरत लगता है। और पंडित जी तो अपने भक्तजनों को, सभी भक्तजनों को प्रसाद बांटते हुए। इस टाइम में थोड़ी भीड़ कम थी इसलिए हम आसानी से दर्शन प्राप्त कर पा रहे हैं। अगर भीड़ रहती है थोड़ी सी दिक्कत तो होती है, वरना दर्शन तो अभी सुविधा से अच्छे से प्राप्त होते हैं। दोस्तों।
तो दोस्तों, जब हम मंदिर की परिक्रमा करते हैं तो यहाँ पर मूर्ति के रूप में पूरा रामायण का जब हनुमान जी श्री भगवान से मिलते हैं उसका पूरा चित्रण करके बताया गया है। तो इस तरीके से भगवान जी इस वाले में दिखाया गया है कि श्री राम भगवान से मिले हैं। यहाँ पर सुग्रीव से उन्होंने मित्रता करवा दी है। ये देखिए, तो परिक्रमा करने में बड़ा अच्छा लगता है मूर्तियों को देखकर इन सबको। आगे चलते हैं तो इसमें बाली का वध करके भगवान जी सुग्रीव को बाली का वध कर रहे हैं। देखिए, फिर इसमें भगवान मुद्रिका देते हैं और फिर वो सीता माता की खोज पर जाते हैं हनुमान जी। यहाँ पे नाग माता के द्वारा उनको रास्ता बताया जाता है। और ये देखिए आगे हनुमान जी अपनी शक्ति को याद करके देखिए विशाल काय शरीर कर लिया है इनने कि जय श्री राम, हम प्रभु के सारे कार्य करेंगे प्रभु की कृपा से। और यहाँ पर वो उड़ गए हैं देखिए 700 योजन समुद्र पार करने के लिए और माता सीता से मिलने के लिए। ये देखिए पहुँच गए लंका। जय श्री राम। सीता माता से भेंट कर कर उनसे मुद्रिका ले ली है और भगवान राम को मुद्रिका देने के बाद इसमें दर्शाया गया है कि समुद्र के पास पहुंचकर पत्थर पर वो राम लिखकर सेतु बनाते हैं। और यहाँ पर लक्ष्मण जी को जब मूर्छित हो जाते हैं तो उनके संजीवनी बूटी लेकर जाते हैं, वो दिखाया गया है। और यहाँ पर रावण को उनने मारा, एक बार मारा था, वो उसके बारे में बताया गया है। और ये हमें राम दरबार पूरा झांकी दिखाई गई है। जय श्री राम। दोस्तों, हम ऊपर की तरफ चलते हैं। यहाँ हनुमान जी की 66 फीट ऊंची मूर्ति का निर्माण करवाया गया है, जहाँ जो कारीगरों ने इनका लगभग 125 कारीगरों द्वारा इस मूर्ति का निर्माण किया गया है और 7 साल में 264 हिस्सों में से बनाया गया था। और इन हिस्सों को जोड़ने के लिए करीब 2 साल का, लगभग 2 साल का समय लगा था। और मूर्ति का वजन 108 टन बताया जाता है। बहुत, आप जब करीब से इस मूर्ति को देखेंगे तो लगेगा भगवान जी साक्षात बैठते हैं, क्योंकि जैसा कि हमें बताया गया कि हनुमान जी विशाल काय है। और यहाँ पर जो आप गदा देख रहे हैं ना, इस गदा की लंबाई 45 फीट है और ऊंचाई से देखने में बहुत अच्छा लगता है यहाँ पर।
और ये आप जो देख रहे हैं, इस मूर्ति में इस रूप से दिखाया गया है कि भगवान जी इस पुस्तिका से जय जय श्री राम जी का जाप कर रहे हैं। तो बहुत, और उनको उसमें लिए हुए भी दिखाया गया है ऊपर से। अब हम नीचे की ओर आ जाते हैं। मन को बड़ा आनंद लगता है और साथ साथ भगवान जी की कृपा से हमको प्रसाद भी मिल गई है।
दोस्तों आपको पितृ पर्वत घूम के अच्छा लगा होगा, उम्मीद करती हूँ आपका ब्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।
बाय।